कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। आज आपकी GS की पंद्रहवें नंबर की क्लास है और क्योंकि एक हफ्ते बाद आपका पेपर है पुलिस कांस्टेबल का, तो बच्चों देखो, क्योंकि मैंने आपसे पहले कहा कि इस टाइम पे एक हफ्ते में कहाँ मतलब वो कवर हो सकता है, ठीक है, फिर भी पंद्रह से मैं कितना कर सकता हूँ, उसको ट्वेंटी कर सकता हूँ, उससे ऊपर तो पॉसिबल है नहीं, यानी दस क्लासेज आपकी छूट ही जाएंगी फिर भी। बट अगर आप चाहते हैं कि आप जल्दी करना चाहते हैं तो study with yogesh two point zero जो चैनल है मेरा सेकंड वाला चैनल, उसकी प्लेलिस्ट में आप मॉडर्न हिस्ट्री वाला पोर्शन पढ़ जाइए, क्योंकि उसमें जो आधुनिक भारत का मैंने इतिहास के फैक्ट क्वेश्चन कराए हैं ना, यूकेपीएससी तीन चार क्वेश्चन पूछ सकता है, उससे दो तीन तो पूछेगा ही, ठीक है। तो अगर आपकी मॉडर्न हिस्ट्री तैयार नहीं है तो वहां से आप देख सकते हैं, और शायद मैंने इकोनॉमिक्स भी वहां कंप्लीट कराई होगी, तो उस वाले चैनल को study with yogesh two point zero पे जाके उसकी GS की जो प्लेलिस्ट है वो सिलेबस के हिसाब से है, तो कंप्लीट तो नहीं है वो, तो मैक्सिमम पोर्शन मैंने उसमें कराया हुआ है। तो आप दो तीन दिन, तीन चार दिन जितना भी डबल स्पीड में देख के उसको रिवाइज के तौर पर, लिखना नहीं है कॉपी में, ठीक है, बस सुनना है क्या आता है क्या नहीं आता है, कॉन्फिडेंस बूस्टअप करेगा, तो आप उसकी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। कौन सा चैनल बताया मैंने, study with yogesh two point zero search करना, वहां मिल जाएगा उसकी प्लेलिस्ट में, ठीक है। तो देखिए आज GS की फिफ्टींथ नंबर की जो क्लास है उसका जो पहला टॉपिक आज आपका है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, रॉलेट एक्ट व जलियांवाला बाग हत्याकांड, ठीक है। तो लिखो रॉलेट एक्ट, रॉलेट एक्ट व जलियांवाला बाग हत्याकांड, ठीक है, क्या लिखोगे, जलियांवाला बाग हत्याकांड व जलियांवाला बाग हत्याकांड, हत्याकांड, ठीक है, ये टॉपिक है आपका। देखिए यहां से जो क्वेश्चन पूछता है आपसे क्या क्या पूछता है, पहला क्वेश्चन पूछेगा रॉलेट एक्ट किस वर्ष लाया गया, तो, तो आप क्या बताओगे, रॉलेट एक्ट 1919 में आया था, ठीक है, पहला क्वेश्चन। दूसरा, जलियांवाला बाग हत्याकांड की घटना कब घटित हुई थी, सेकंड क्वेश्चन लिखो, जलियांवाला बाग हत्याकांड की घटना कब घटित हुई थी, तेरह अप्रैल 1919 को, ठीक है। जलियांवाला बाग हत्याकांड अगर क्यों मतलब बेसिकली आएगा तो ये मतलब रॉलेट एक्ट के विरोध में लोग प्रदर्शन कर रहे थे, उसमें से दो इनके व्यक्ति थे नेता, सैफुद्दीन किचलू वगैरह, ये लोग इनको गिरफ्तार किया तो उसके विरोध में लोग प्रदर्शन कर रहे थे, वहां गोली चला दी गई, ठीक। और ये जलियांवाला जो बाग हत्याकांड हुआ बच्चों किस शहर में हुआ था, अमृतसर में। कहाँ हुआ था, अमृतसर में। तो तीन के तीन क्वेश्चन देखना, रॉलेट एक्ट किस वर्ष लाया गया, 1919 में, जलियांवाला बाग हत्याकांड की डेट पूछता और कहां पे हुआ था पूछेगा तो अमृतसर में। तीन के तीन क्वेश्चन आपको याद रखने हैं, ठीक है। इसके अलावा जो एक क्वेश्चन और पूछता है कि कौन सा एक्ट बिना मुकदमे के जेल भेजे जाने का प्रावधान करता है, ठीक है। तो रॉलेट एक्ट का सबसे बड़ी जो विरोध हो रहा था, बिना मुकदमा किए, बिना मुकदमे के जेल भेजने का प्रावधान था इसमें, मतलब आप डाउट के आधार पर ही जेल भेज दोगे भेजने, क्योंकि भारत में बढ़ रहे राष्ट्रवाद को क्या करना था, कंट्रोल करना था, का प्रावधान किया गया था। तो इसीलिए इसको बिना दलील, बिना वकील और बिना क्या कहा जाता है, उसका कानून कहा जाता है, ठीक है। तो बिना मुकदमे के जेल भेजने का प्रावधान किस एक्ट में था, रॉलेट एक्ट में था, ठीक है। तो वो क्यों किया इन्होंने, क्योंकि जो भारत में राष्ट्रीय व क्रांतिकारी गतिविधियां बढ़ रही थी, लोग स्वराज के लिए मांग कर रहे थे, ब्रिटिश ने एक एक्ट ले आया रॉलेट एक्ट। और रॉलेट एक्ट में क्या प्रावधान था, आप किसी को भी बिना मुकदमे चलाए जेल में बंद कर सकते हो। उसी का विरोध कर रहे थे लोग, उसी के विरोध में इनके दो नेता जो थे, सैफुद्दीन किचलू और एक और थे, उनको गिरफ्तार कर लिया गया। तो उसके विरोध में जब गिरफ्तार हुआ तो लोगों ने प्रदर्शन किया जलियांवाला बाग जगह पे, वहां पे जनरल डायर ने क्या करा दिया, गोली चलाने के आदेश कर दिए और कई लोगों की इसमें क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी, ठीक है। तो इस समय जब रॉलेट एक्ट आया था बच्चों, उसमें वाइसराय कौन था अगर पूछता है इनका, लॉर्ड चेम्सफोर्ड, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन लिखो, रॉलेट एक्ट के समय ब्रिटिश वाइसराय कौन थे? रॉलेट एक्ट के समय ब्रिटिश वाइसराय कौन थे? Lord Chelmsford, Lord Chelmsford. British viceroy कौन थे? लॉर्ड चेम्सफोर्ड, ये भी आपको पता होना चाहिए। और गांधी का पहला साहसिक कदम था अखिल भारतीय राजनीति में रॉलेट एक्ट का विरोध करना, ठीक है। अब रॉलेट एक्ट की जांच, जो रॉलेट एक्ट लाया था वो किस कमेटी की सिफारिश पे पूछता है, तो सोडिशन कमेटी, यानी सेडिशन एक कमेटी बनाई थी, उसकी सिफारिश पे रॉलेट एक्ट आया था, ठीक है। तो लिखो सेडिशन कमेटी की सिफारिश पर, सेडिशन कमेटी की सिफारिश पर, की सिफारिश पर क्या लाया गया था आपका, रॉलेट एक्ट को लाया गया था, इंट्रोड्यूस किया गया था। ये क्वेश्चन भी आपको ध्यान रखना है। लॉर्ड चेम्सफोर्ड इनका वाइसराय हुआ करता था। अखिल भारतीय स्तर पर गांधी जी का पहला साहसिक कदम माना जाता है इसको, रॉलेट एक्ट का विरोध। इसके बाद आता है रॉलेट एक्ट के विरोध में लगान न देने का सुझाव किसने किया था, ठीक है, तो स्वामी श्रद्धानंद ने। देखो रॉलेट एक्ट के विरोध में, रॉलेट एक्ट के विरोध में लगान न देने का सुझाव, लगान न देने का सुझाव सुझाव किस व्यक्ति ने किया था? स्वामी श्रद्धानंद ने, स्वामी श्रद्धानंद, ठीक है। स्वामी श्रद्धानंद जी ने क्या कहा था कि आप लगान नहीं देंगे इसके विरोध में। तो स्वामी श्रद्धानंद जी ने क्या किया था इसमें, मतलब लगान न देने के। इसके बाद क्या हुआ था, जो जलियांवाला जो बाग हत्याकांड था उसका कारण था रॉलेट एक्ट का विरोध। तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस की घटना अमृतसर में हुई थी और जनरल डायर द्वारा गोली चलाने के आदेश दिए गए थे, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन पूछता है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड में किसके द्वारा गोली चलाने के आदेश दिए गए थे, जनरल डायर, गोली चलाने के आदेश, ठीक है। तो किसने के आदेश दिए थे? जनरल डायर ने को, जनरल डायर के द्वारा किया गया था गोली चलाने के इसमें आदेश दिए गए थे इस हत्याकांड के दौरान, ठीक। और ये किसका, किसकी जलियांवाले बाग में जब गिरफ्तार हुए तो दो व्यक्ति थे, उनका नाम था डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल। इनकी जब गिरफ्तारी हुई थी, इसी के गिरफ्तारी में लोग यहाँ इकट्ठा हुए थे, ठीक है। तो इसमें लिखो डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू, डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू व डॉक्टर सत्यपाल की गिरफ्तारी के विरोध में लोग इकट्ठा हुए थे। सत्यपाल की गिरफ्तारी के विरोध में, ठीक है, गिरफ्तारी के विरोध में लोग इकट्ठा हुए थे, ये लिख देना, जिसके कारण से जलियांवाला बाग हत्याकांड भी हुआ था। अगला देखना, जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद किस व्यक्ति ने नाइट की उपाधि लौटाई थी? रविन्द्रनाथ टैगोर और सर की उपाधि भी लौटाई थी, ठीक है। तो लिखो, जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद, जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद, हत्याकांड के बाद किस व्यक्ति के द्वारा नाइट ऑब्लिक सर ब्रैकेट में सर भी लिख देना है, ठीक है, दोनों जो भी आएगा, सर की उपाधि लौटाई गई, ब्रिटिश ने उपाधि लौटाई, तो इनका नाम हो रविंद्रनाथ टैगोर जी, ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर जी ने क्या किया था, नाइट की उपाधि इसमें लौटा दी थी। इसको आप लोग ध्यान रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट अपने आप में क्वेश्चन रहता है, ठीक है। इसके बाद वाइसराय की कार्यकारिणी से इस्तीफा देने वाला व्यक्ति था शंकरन नायर, यानी जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद, लिखो जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद किस व्यक्ति ने वाइसराय की कार्यकारिणी से, जो उसकी कार्यकारिणी होगी, कारिणी से इस्तीफा दिया था, कार्यकारिणी से इस्तीफा दिया था, वो था शंकर नारायण, यानी शंकर, शंकर नारायण, या इस, इस मतलब इसका नाम लिख लो आप लोग सीधे से शंकरन नायर, ठीक है, शंकरन नायर, इन्होंने क्या किया था इस्तीफा, ये मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, ठीक है, शंकरन नायर, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड से संबंधित रहता है, ठीक है। अगला लिखो, इसकी जांच हेतु कौन से आयोग का गठन किया गया था? हंटर आयोग। लिखो, जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कौन सा आयोग बना था? हंटर आयोग। जांच हेतु लिखो, जांच हेतु कौन सा आयोग बना था? हंटर आयोग। कौन सा बना था? हंटर आयोग बना था, ठीक है। बाद में क्या हुआ था, 1940 में एक व्यक्ति थे, उन्होंने क्या करते, उधम सिंह ने इसमें एक डॉक्टर, मतलब ये जो क्या कहते हैं अपने आप में डायर, ये वाला डायर नहीं दूसरा डायर था, उसकी हत्या कर दी थी, वो मैं आपको बता दूंगा बाद में, ठीक। अगला रॉलेट एक्ट के बाद सेकंड टॉपिक लिखना आपको आज का, खिलाफत आंदोलन। क्या लिखोगे? खिलाफत आंदोलन 1919 का ही है भी, ठीक है। सेकंड लिखो आप लोग खिलाफत आंदोलन। खिलाफत आंदोलन से भी क्वेश्चन पूछा जाता है यूकेपीएससी या किसी भी एग्जाम में, और ये हिस्ट्री वाला पोर्शन बच्चों लेंदी ही रहता है, क्योंकि ना इसमें क्या है हर चीज़ इंपॉर्टेंट लगती है अपने आप में, और तो क्या है और सब्जेक्ट क्या है सीमित होते हैं, लेकिन ये हिस्ट्री का पोर्शन ऐसा है, मॉडर्न अलग है, मेडिवल अलग है, एंशिएंट अलग है, तो हर क्वेश्चन अपने आप में क्या लगता है वो इंपॉर्टेंट लगता है, ठीक है। तो सेकेंड लिखो आप लोग आज का खिलाफत आंदोलन।
खिलाफत आंदोलन, ठीक है। पहला ये किस वर्ष हुआ था? 1919 में हुआ था, ध्यान रखना है, ठीक है। खिलाफत आंदोलन को शुरू करने का श्रेय जाता है अली बंधुओं को, अली बंधुओं द्वारा इसको शुरू किया गया था। यानी अली बंधु कौन कौन थे? शौकत अली व मोहम्मद अली के द्वारा, ठीक है। लिखो शौकत अली व मोहम्मद अली, शौकत अली व मोहम्मद अली, शौकत अली व मोहम्मद अली के द्वारा क्या किया गया था? खिलाफत आंदोलन को शुरू किया गया था, ठीक है। इस खिलाफत आंदोलन का कारण क्या था बच्चों? क्योंकि एक तुर्की था बच्चों, वहां पर तुर्की में ऑटोमन साम्राज्य हुआ करता था। तुर्की में खिलाफत के पद की पुनः स्थापना, जो मुस्लिम थे बच्चों वो खलीफा जो होता था इनका, वो तुर्की से रूल करता था, उसके पद को ब्रिटिश समाप्त करना चाहते थे, ठीक है, क्योंकि ब्रिटिश के ही अंदर था, तो भारत में उसका विरोध हुआ, तो ये लोग चाहते थे कि उस पद की पुनः स्थापना हो, इसके लिए इसका आंदोलन किया गया था, ठीक है। तो लिखो तुर्की में खिलाफत के पद की पुनः स्थापना ये चाहते थे, तुर्की में खलीफा या खिलाफत जो भी लिखते हो के पद की पुनः स्थापना, पद की पुनः स्थापना, ये लोग चाहते थे कि इनके पद की पुनः स्थापना हो, इनको पता था, ठीक है। उसके बाद 1919 में जब अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन का अध्यक्ष बनाया गया था, वो महात्मा गांधी को बनाया था, ठीक है। लिखो 1919 में अखिल भारतीय, ऑल इंडिया, ठीक है, अखिल भारतीय खिलाफत, अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन का अध्यक्ष कौन था? अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन का अध्यक्ष, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी जी थे, ठीक है, क्योंकि महात्मा गांधी ने हमेशा याद रखना खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया था। वहां पे कई लोग कहते थे कि महात्मा गांधी ने हिंदू मुस्लिम एक को यहाँ पे वो करने की कोशिश की, मतलब ठीक है, धर्म के आधार पर राजनीति करने की कोशिश की, बट उनका मेन उद्देश्य था कि ब्रिटिश जो हम भारत में जो यहाँ पर मूवमेंट चल रहा है स्वतंत्रता के लिए, उसमें हिंदू और मुस्लिम एक होकर आगे बढ़े, ताकि वो असहयोग आंदोलन वगैरह की जो प्लानिंग है उसमें मुस्लिम भी भारतीयों के साथ रहे, यानी ब्रिटिश को ये लगे कि सभी लोग एक हैं। इसलिए महात्मा गांधी ने कहीं ना कहीं अखिल भारतीय खिलाफत आंदोलन में भी क्या की थी, शिरकत की थी, ठीक है। अब महात्मा गांधी ने हमेशा याद रखना खिलाफत आंदोलन के समर्थक थे और हिंदू मुसलमान की एकता के अवसर के रूप में इन्होंने देखा था, ठीक है। तो लिखो किसने खिलाफत आंदोलन को, किसने खिलाफत आंदोलन को हिंदू मुस्लिम एकता के अवसर के रूप में देखा, हिंदू मुस्लिम एकता के अवसर के रूप में देखा, अवसर के रूप में देखा, ठीक है। तो वो किसने देखा? महात्मा गांधी ने, और एक खिलाफत आंदोलन के समर्थक थे, ठीक है। कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन पूछता है ना, इनमें से कौन समर्थक था कौन समर्थक नहीं था, ये महात्मा गांधी इसके समर्थक थे, ध्यान रखना। अब इनके महात्मा गांधी के खिलाफत आंदोलन में जाने का विरोध किसने किया था? लिखो किसने महात्मा गांधी के खिलाफत आंदोलन से सम्मिलित होने का विरोध किया था, वो था बच्चों मोहम्मद अली जिन्ना, मोहम्मद अली जिन्ना। इन्होंने क्या किया था, महात्मा गांधी के खिलाफत में आने का विरोध किया था और इन्होंने ये कहा था जो मुस्लिम कट मतलब मुस्लिम धर्मगुरु है या मुस्लिम लोग हैं उनमें आप महात्मा गांधी जो है मुस्लिम धार्मिक नेताओं व उनके अनुयायियों को कट्टरपंथ को प्रोत्साहित ना करें, इन्होंने कहा था, ठीक है। वो उतना आपका नहीं आएगा पेपर में। अगला लिखो, चार अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को दिल्ली की जामा मस्जिद से हिंदू मुस्लिम एकता का भाषण किसने दिया था? लिखो चार, चार अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को, उन्नीस सौ उन्नीस को दिल्ली की जामा मस्जिद से, दिल्ली की जामा मस्जिद से हिंदू मुस्लिम एकता का भाषण, हिंदू मुस्लिम एकता का भाषण ये किसने दिया था? स्वामी श्रद्धानंद ने, ठीक है। लिखो स्वामी श्रद्धानंद जी ने इसको क्या दिया था, हिंदू मुस्लिम एकता का यहाँ से भाषण दिया था, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। अगला लिखो, मोपला आंदोलन कब हुआ और कहाँ हुआ? जो खिलाफत की एक शाखा थी बच्चों, केरल के मालाबार तट में, वहां पर मोपला आंदोलन बोला जाता है, ठीक है। वो खिलाफत की शाखा आती थी, मोपला आंदोलन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये हुआ था 1921 में केरल के मालाबार तट पे, मालाबार तट पे। और जो ये मोपला विद्रोह था वो खिलाफत की ही शाखा थी। लिखो ये मोपला आंदोलन, ब्रैकेट में लिखो खिलाफत की शाखा, खिलाफत की शाखा लिख दो, ठीक है। वो मोपला आंदोलन हुआ था। अगला क्वेश्चन आपने लिखना है, मतलब इसमें लिख दो कि खिलाफत आंदोलन में कौन से ऐसे लोग थे जिन्होंने इसका समर्थन किया था, ठीक है। लिखो, क्योंकि जो हिंदू नेता थे, ठीक है। लिखो जवाहरलाल नेहरू, नोट करके लिखो जवाहरलाल नेहरू, स्वामी श्रद्धानंद, महात्मा गांधी द्वारा खिलाफत का समर्थन किया गया, जबकि मदन मोहन मालवीय द्वारा इसका क्या किया गया था, विरोध किया गया था। यानी जवाहरलाल नेहरू, स्वामी श्रद्धानंद व महात्मा गांधी द्वारा खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया गया था, जबकि जबकि मदन मोहन मालवीय द्वारा इसका विरोध किया गया था, ठीक है। अगला थर्ड टॉपिक लिखना आपको, असहयोग आंदोलन, ये तो मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन किस वर्ष का है पूछता है, कब से शुरू हुआ था? फर्स्ट ऑफ अगस्त 1920 से, 1920 से, ठीक है। और दूसरा ये इसका जो उद्देश्य था, इसका उद्देश्य था ब्रिटिश का बहिष्कार करना, लिखो बहिष्कार, व एक वर्ष के भीतर स्वराज प्राप्ति के लिए इसने काम किया, ठीक है। बहिष्कार व एक वर्ष के भीतर भीतर स्वराज का लक्ष्य था इसका। कभी कभी क्वेश्चन ये भी पूछता है कि किस आंदोलन का लक्ष्य एक वर्ष के भीतर स्वराज का लक्ष्य था, ऑप्शन देगा आपको असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन या कुछ ऐसे। तो एक वर्ष के भीतर स्वराज का लक्ष्य जो था असहयोग आंदोलन का ही उद्देश्य था, ठीक है। इसमें असहयोग आंदोलन में हिंदू मुस्लिम एकता भी दिखती है पहले, ठीक है, क्योंकि इससे पहले जस्ट खिलाफत हुआ था तो हिंदू मुस्लिम एकता किस आंदोलन में दिखती है अगर पूछता है तो आपका आंसर हो जाएगा किसमें, असहयोग आंदोलन में। इसके अलावा इसको जो असहयोग आंदोलन था बच्चों, इसका जो प्रस्ताव पेश किया गया था पास हुआ था नागपुर अधिवेशन में पास। लिखो असहयोग आंदोलन नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट का प्रस्ताव पास हुआ था, ये हुआ था नागपुर अधिवेशन 1920 में, नागपुर अधिवेशन। और किसने पेश किया था? तो सी आर दास, ठीक है। पेश किसने किया था लिखो, पेश चितरंजन दास जी द्वारा, ठीक है। पेश किसके द्वारा किया गया था? सी आर दास जी के द्वारा, ठीक है। यानी असहयोग आंदोलन को के लिए ये मतलब प्रस्ताव जो पास किया था वो सी आर दास जी द्वारा पेश किया गया था, इसको भी आप लोग क्या करोगे, ध्यान में रखोगे, ठीक है। अगला लिखो, गांधी जी का प्रथम जन आंदोलन कौन सा था भारत में? वो यही था। और ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इसका कारण क्या था, इसका असहयोग आंदोलन का कारण पूछेगा अगर आपसे, कारण एक तो लिखो आप रॉलेट एक्ट, दूसरा जलियांवाला कांड, ठीक है, रॉलेट एक्ट व जलियांवाला बाग हत्याकांड, जलियांवाला बाग हत्याकांड, ठीक है, ये इसके कारण थे, ठीक है। और महात्मा गांधी का पहला जन आंदोलन लिखो, महात्मा गांधी का पहला जन आंदोलन किसका था ये? महात्मा गांधी का, ठीक है। महात्मा गांधी का पहला क्या था ये? जन आंदोलन था। कौन सा? असहयोग आंदोलन। इससे भी क्वेश्चन ये क्या करता है, उठाता है और पूछता है, ठीक है। अब एक बंदे इसमें ऐसे थे, मोहम्मद अली जिन्ना, उसने इसका समर्थन नहीं किया, ठीक है। लिखो, नोट करके लिखो, मोहम्मद अली जिन्ना द्वारा इसका समर्थन नहीं किया गया, मोहम्मद अली जिन्ना द्वारा समर्थन नहीं किया गया। अगर कभी क्वेश्चन पूछता है कौन इसका समर्थन नहीं था असहयोग आंदोलन का, तो वो आप बता दोगे कौन सा, मोहम्मद अली जिन्ना। अगला लिखना आपको, गांधी जी द्वारा कैसर ए हिंद की उपाधि वापस किस आंदोलन के दौरान लौटाएगी? असहयोग आंदोलन। लिखो, महात्मा गांधी द्वारा, महात्मा गांधी जी के द्वारा किस आंदोलन के दौरान कैसर ए हिंद की उपाधि वापस, हिंद की उपाधि वापस, हिंद की उपाधि वापस की गई, ठीक है, उपाधि वापस लिखो। ये था बच्चों असहयोग आंदोलन, नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन पूछता है कि किस आंदोलन के दौरान, क्योंकि ये जलियांवाला बाग हत्याकांड और ये जो ये वाली घटनाएं थी, कौन सी, रॉलेट एक्ट वाली, उससे महात्मा गांधी बहुत ज़्यादा क्या हो गए थे, मतलब उन्होंने आंदोलन करने की ठान ली थी। उसी दौरान उन्होंने क्या किया गया था, अपनी जो नाइटहुड की उपाधि, सॉरी नाइटहुड नहीं, कैसर ए हिंद की उपाधि थी, उसको क्या कर लिया था, वापस कर लिया था, ठीक है। अगला लिखो आप लोग, असहयोग आंदोलन के दौरान वकालत किस व्यक्ति ने छोड़ी, ठीक है। लिखो, किस व्यक्ति ने असहयोग आंदोलन के दौरान अपनी वकालत छोड़ी, किस व्यक्ति द्वारा असहयोग आंदोलन के दौरान अपनी वकालत छोड़ी? चितरंजन दास जी लिखो, सी आर दास, चितरंजन दास जी, ठीक है। लिखो, असहयोग आंदोलन के दौरान किसकी मृत्यु हुई थी? तिलक जी जो थे बच्चों, इनकी मृत्यु हुई थी 1 अगस्त 1920 को। ये चाहते थे आंदोलन हो और शुरू हो, बट ये देख नहीं पाए, ठीक है। भूमिका तो निभाई थी, देखो इसी डेट से क्या हुआ था, असहयोग आंदोलन भी शुरू हुआ था, लेकिन इनकी भी क्या हो गई थी इस टाइम मृत्यु, ठीक है। तो अगर कभी क्वेश्चन ये पूछता है किस व्यक्ति ने असहयोग आंदोलन की मतलब भूमिका तो देखी बट असहयोग आंदोलन होते हुए नहीं देखा, तो तिलक जी होंगे, ठीक है। अगला लिखो, असहयोग आंदोलन के बाद जो है चौरा चौरी कांड, इसी के कारण असहयोग आंदोलन को वापस लिया गया, ठीक है। इसकी डेट है बच्चों फोर्थ ऑफ फरवरी 1922, लिखो 4 फरवरी 1922 को। और ये चौरा चौरी कांड कहाँ हुआ था? गोरखपुर में, गोरखपुर में। और इसी से क्या लिखा होगा? असहयोग आंदोलन वापस लिखो। असहयोग आंदोलन वापस किस घटना के कारण लिया गया था? चौरी चौरा नामक कांड था, इसके कारण असहयोग आंदोलन को वापस लिया गया था। अगला देखो, इस घटना के बाद जो था ये नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट यानी असहयोग आंदोलन को क्या किया गया था? वापस ले लिया गया था, ठीक है। अगला आपने यहीं पे लिखना है, ये असहयोग आंदोलन को महात्मा गांधी द्वारा हिमालय जैसी भूल बताया गया था, ठीक है। लिखो किसके द्वारा, किसके द्वारा असहयोग आंदोलन को हिमालय जैसी भूल बताया गया, यानी बहुत बड़ी भूल, ठीक है, हिमालय जैसी भूल बताया गया महात्मा गांधी। तो अब जैसे इनको चौरा चौरी नामक हिंसात्मक घटना हुई, ये नहीं चाहते थे कि हिंसा हो, तो इनको फाइनली जो है असहयोग आंदोलन को वापस लेना पड़ा इस कांड के कारण, चौरा चौरी नामक घटना के कारण। तो इसको वापस लेने का प्रस्ताव कहां पर पास किया था? इन्होंने बारदौली में किया था, ठीक है। तो लिखो असहयोग आंदोलन को स्थगित करने का प्रस्ताव कहां पर पास हुआ था? वापस लेने का प्रस्ताव, प्रस्ताव लिया गया था बच्चों बारदौली नामक जगह पे, ठीक है, बारदौली। अब देखो एक क्वेश्चन और आता है, असहयोग आंदोलन के दौरान जो ये विदेशी वस्त्रों का बहिष्कार कर रहे थे या वस्त्र को जला रहे थे, उसको किस व्यक्ति ने निष्ठुर बर्बादी कहा था? वो थे रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने, ठीक है। लिखो असहयोग आंदोलन के दौरान, असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों को जलाने, विदेशी वस्त्र जलाने को किसने निष्ठुर बर्बादी कहा? किसने निष्ठुर बर्बादी कहा, ठीक है। ये निष्ठुर बर्बादी कहने वाले जो व्यक्ति थे बच्चों विदेशी वस्त्र जलाने को, ये किसके द्वारा कहा गया निष्ठुर बर्बादी? इसको रविन्द्रनाथ टैगोर जी द्वारा, रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा इसको क्या कहा गया था? निष्ठुर बर्बादी कहा था, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। अगला लिखो, ये असहयोग आंदोलन वापसी के स्थगन का विरोध किस किसने किया था? चित्तरंजन दास जी और मोतीलाल नेहरू जी के द्वारा, ठीक है। लिखो असहयोग आंदोलन वापसी का विरोध, विरोध C R Das, Chittaranjan Das plus Motilal Nehru ji, Motilal Nehru ने, ठीक है। अब विरोध किया था, कोई ना कोई इनको आगे की कार्यवाही करनी ही थी, तो इसी कार्यवाही के क्रम में इन्होंने एक नई पार्टी का गठन कर दिया जिसको बोला गया स्वराज पार्टी, ठीक है। तो अगला हेडिंग आप लोगों को क्या डालनी है? स्वराज पार्टी। मॉडर्न हिस्ट्री बच्चों थोड़ा सा लेंदी रहेगा ही रहेगा, ठीक है, बहुत लेंदी सेशन है, मतलब आज हमारी पंद्रहवीं क्लास है तो मान के चले बीस, बीस इक्कीस क्लासेस तक तो ये मॉडर्न हिस्ट्री रहेगी रहेगी, फिर बाकी जो क्लासेस बताए इसके साथ और भी चलेगा, इकोनॉमिक्स वगैरह चलेगा, टेंशन मत लेना। फोर्थ टॉपिक लिखो आप, स्वराज पार्टी, स्वराज पार्टी, ठीक है, स्वराज पार्टी। पहला क्वेश्चन इससे पूछता है कि इसका गठन कब हुआ था, तो लिखो जनवरी 1923 में इसका क्या हुआ था, गठन हुआ था। इसका गठन किसके द्वारा किया गया था? चित्तरंजन दास व मोतीलाल नेहरू। लिखो, ठीक है, क्या लिखोगे? चित्तरंजन दास प्लस मोतीलाल नेहरू, इनके द्वारा क्या किया गया था बच्चों, इसका मतलब गठन किया गया था, ठीक है। अब ये सी आर दास जो थे इस पार्टी के अध्यक्ष थे। अगर पूछता है कभी इसके अध्यक्ष कौन थे, चित्तरंजन दास, जो कि मोतीलाल नेहरू थे महासचिव। और इनका एक उपनाम भी पूछता है बच्चों, जैसे चित्तरंजन दास जी हैं, इनको दीन देश बंधु भी कहा जाता है, यानी पूरे देश का भाई, ठीक है। अगर कभी क्वेश्चन पूछेगा इसमें से कौन सा व्यक्ति देशबंधु कहलाता है, सी आर कहलाए, ठीक है, वो कौन कहलाए, सी आर दास जी कहलाए, इसको ध्यान रखना, ठीक। इसके अलावा इसका उद्देश्य क्या था स्वराज पार्टी का, इसका मुख्य उद्देश्य था चुनाव के माध्यम से विधानमंडल में प्रवेश कर उन्हें काम न करने देना, ठीक है। लिखो उद्देश्य क्या था इसको, ये चाहते थे इलेक्शन लड़े हम लोग और विधानसभा पहुंचे चुनाव के माध्यम से, चुनाव के माध्यम से विधानमंडल, चुनाव के माध्यम से विधानमंडल पहुंचकर काम न करने देना, पहुंचकर काम न करने देना, ठीक है, काम न करने देना। इनका मुख्य क्या था, उद्देश्य था, किसका, स्वराज पार्टी का उद्देश्य था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपने आप पे रहता है, ठीक है। अगला लिखना है आपको, स्वराज पार्टी गठन का प्रस्ताव इंडियन नेशनल कांग्रेस ने कब अस्वीकार किया था, 1922 के गया अधिवेशन। देखो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस इसको स्वीकार नहीं कर रहे थे। लिखो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा स्वराज पार्टी के गठन का प्रस्ताव कब अस्वीकार किया गया था, गठन का प्रस्ताव अस्वीकार, अस्वीकार कर दिया गया, ठीक है। इन्होंने क्या किया बच्चों, अस्वीकार कर दिया कब, 1922 में, यानी गया में इनका एक अधिवेशन हुआ, गया बिहार में पड़ता है, यहाँ पर इनका एक अधिवेशन हुआ, इन्होंने ये कह दिया कि हम इस पार्टी का गठन नहीं करेंगे। जैसे ही ये अस्वीकार किया, चित्तरंजन दास जी द्वारा इसमें इस्तीफा दे दिया गया, ठीक है, सी आर दास द्वारा इस्तीफा। आप समझ जाओगे ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ यहाँ पे। जैसे ही इन्होंने कहा कि हम गठन नहीं करेंगे तो चित्तरंजन दास जी द्वारा क्या कर दिया गया, उसको इस्तीफा दे दिया गया। मैं ये कहना चाह रहा हूँ, ठीक है, इसको समझ जाना कि यहाँ पे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। ये चित्तरंजन दास जी द्वारा इस्तीफा दिया गया। अगर कोई भी क्वेश्चन ये पूछता है कि 1922 में गया अधिवेशन में जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा स्वराज पार्टी के गठन का प्रस्ताव अस्वीकार किया गया था तो उसके घटना के क्रम में किसने इस्तीफा दिया, तब आपका आंसर हो जाएगा क्या, चित्तरंजन दास जी द्वारा, ठीक है। अगला लिखो, इसका गठन क्यों हुआ, मतलब असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद, ठीक है, कब हुआ इसका गठन, असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद। लिखो असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद इसका क्या हुआ था, गठन हुआ था। इस क्वेश्चन को भी आप लोग क्या करोगे, ध्यान में रखोगे। अगला लिखना है, इसमें अन्य नेता लिखो एक, श्रीनिवास आयंगर, विट्ठल भाई पटेल और एनसी केलकर। स्वराज पार्टी के अन्य नेता लिखो आप लोग, स्वराज पार्टी के अन्य नेता लिखो, स्वराज पार्टी के अन्य नेता एक लिखो विट्ठल भाई पटेल, क्या लिखोगे, विट्ठल भाई पटेल, पहला लिखना विट्ठल भाई पटेल, एक लिखो आयंगर और एनसी केलकर, ठीक है, आयंगर, एनसी केलकर और विट्ठल भाई पटेल। अन्य नेता कौन थे इसमें, मोतीलाल नेहरू और उनके अलावा अन्य नेता कौन थे इसमें, वो भी लिख लो आप लोग। एक लिखो श्रीनिवास आयंगर, श्रीनिवास आयंगर, एक लिखो आप एनसी केलकर, क्या लिखोगे, एनसी केलकर, और एक लिख लो आप यहीं पे क्या, विट्ठल भाई पटेल, विट्ठल भाई पटेल। और आपको जानकर हैरानी होगी, विट्ठल भाई पटेल 1925 में एक ऐसे व्यक्ति थे बच्चों जो कि 1925 में इन्होंने क्या किया था, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का प्रथम भारतीय अध्यक्ष बना था, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना इनका नाम लिखो, 1925, 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली यानी केंद्रीय विधान सभा का, क्या लिखोगे, केंद्रीय विधानसभा का प्रथम अध्यक्ष, का प्रथम अध्यक्ष बनने वाला भारतीय कौन था वो पूछेगा तो विट्ठल भाई पटेल। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत पेपरों में आता है, स्टार कर देना इसको, ठीक है। अब इसका जो समर्थन था, समर्थन तो छोड़ दो, इंडिपेंडेंट पार्टी बनाने का निर्णय भी लिया गया था 1922 में मदन मोहन मालवीय और मोतीलाल नेहरू द्वारा, वो हमें छोड़ देना है, उसको हमने नहीं पढ़ना है, ठीक है। इंडिपेंडेंट पार्टी वगैरह क्या, क्योंकि आज संडे है तो इसलिए मैंने आज इसमें सिर्फ, क्योंकि इतना समय होता नहीं है, इसमें मैंने आज मॉडर्न हिस्ट्री ही डाला है, ठीक है। इकोनॉमी का एक चीज ध्यान सुनना, एक चैप्टर उसने दिया है आपके सिलेबस में, कृषि व उससे संबंधित क्षेत्र, विपणन, ये वो मार्केटिंग वगैरह वो, ठीक है। तो कल जो नेक्स्ट क्लास आएगी इसकी आपकी, किसकी, GS की, क्योंकि संडे है तो संडे बहुत मन नहीं करता पढ़ाने का, ये सच्चाई है, ठीक है। तो कल जो क्लास आएगी इसकी वो हम शुरुआत करेंगे इकोनॉमिक्स से। दो टॉपिक मैं इकोनॉमिक की कवर करूंगा कल, एक तो मैं एग्रीकल्चर करूंगा और दूसरा एक कोई और टॉपिक देखूंगा जो आपके सिलेबस में यानी इकोनॉमी वाला, ठीक है। क्योंकि एग्रीकल्चर तो आधा मैंने तैयार कर लिया, आधा और करना है, वो कंप्लीट हो जाएगा। विपणन वगैरह, ये खाद्य सुरक्षा, वो एक ही में हम लोग क्या कर लेंगे, इंक्लूड कर लेंगे। तो कल की क्लास आपको मस्त है वॉच करना, वो इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा उससे, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले सेशन पे, अपना ध्यान रखिएगा, thank you.